Hi friends, good morning, welcome to online preparation with ARTI में आपका बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, हमने कल वीडियो डाला था, आपको बताया था कि जो NCTE ने DLED की मान्यता रद्द की है उसको अवैध अमान्य बताया है, इनवैलिड बताया है। उसका एक रीज़न हो सकता है कि जो इतनी सारी गड़बड़ी पाई गई है आपके DLED कोर्स में उसको लेकर हो सकता है। बहुत सारे कमेंट्स आए, पॉजिटिव कमेंट्स भी आए, उनका स्वागत करती हूँ, लेकिन बहुत सारे निगेटिव कमेंट्स आए हैं। निगेटिव कमेंट्स का मतलब यहाँ पे ये होता है कि आपने कंपेयर कर दिया DLED को b.ed से। कुछ लोगों ने ये कह दिया कि मैंने b.ed किया है इसलिए मैं इस तरह से बोल रही हूँ। डियर, मैं आपको बता दूँ कि DLED और b.ed में बहुत फ़र्क होता है। सपोज that आप कहते हैं कि b.ed वाले भी इसी तरह से करते हैं, उनके साथ ऐसा क्यों नहीं होता। देखिए, यहाँ पे क्लियर कर दूँ कि b.ed में ऐसे, ऐसा कोई रूल नहीं होता है कि b.ed सिर्फ वही कर सकता है जो अनट्रेंड है, यानी जो टीचर हो। यहाँ पे इस चीज़ को समझिए, स्थिति को समझिए कि DLED में कंडीशन, टर्म एंड कंडीशन रखा गया था NIOS DELED में कि जो लोग पढ़ा रहे हैं, पढ़ा रहे हैं और अनट्रेंड है, यानी स्कूल में चाहे वो प्राइवेट हो या गवर्नमेंट स्कूल में हो, वो पढ़ा रहे हों, वो टीचर हैं और उन्होंने कोई भी ट्रेनिंग नहीं ली है टीचिंग का, यानी अनट्रेंड है, उनको ये DLED करना है। और हमने आपको वीडियो में बताया था कि बहुत से ऐसे लोग हैं जिनका स्कूलों से कोई नाता नहीं था, वो टीचर नहीं थे, वो पढ़ा नहीं रहे थे, लेकिन जैसे ही NIOS ने DLED लॉन्च किया, उन्होंने अपने पहचान के स्कूल में या फिर किसी भी स्कूल में पैसे दे के किसी भी तरह से अपना रजिस्ट्रेशन करवा लिया, यानी अपना नाम वहाँ पे लिखवा लिया एज ए टीचर के रूप में, और उनको पैसे भी दिए गए हैं, ये प्रूफ भी मिल रहे हैं। और तो और कह दिया गया कि आप ये बोलिए कि हम आपके स्कूल के टीचर हैं, क्योंकि उसके बाद प्रिंसिपल वेरीफाई होना था, यूडाइस कोड मिलना था, तो वो कहाँ से मिलता, वो स्कूल से मिलता। इस तरह के बहुत सारे टीचर हैं जिन्होंने DLED किया है। सो प्लीज़ आप यहाँ पे इस, इस चीज़ को समझिए, इस स्थिति को समझिए। यदि आपने फेयर काम किया है, आपने सही काम किया है, आप टीचर हैं और आपने DLED किया है, तो आप बिल्कुल सही हैं। निगेटिव कमेंट्स मत करिए और किसी से कंपेयर मत करिए। मैंने b.ed किया है, मैंने फेयर b.ed किया है। बहुत से लोग होते हैं जो रेगुलर होकर प्राइवेट जैसा b.ed करते हैं, फेयर नहीं होता है, लेकिन उसमें कोई टर्म एंड कंडीशन नहीं होती है। लेकिन यहाँ पे टर्म एंड कंडीशन आपके DLED के साथ में रखी गई थी कि आपको स्कूल में पढ़ाना ही पढ़ाना है, आपको टीचर होना ही होना है, और यदि आपके पास टीचिंग एक्सपीरियंस नहीं है तो आपको ये DLED करना है। सो प्लीज़ पहले वीडियो को वॉच करिए, देखिए, समझिए, देन कमेंट्स करिए, क्योंकि कमेंट्स आपका, आपका व्यक्तित्व, तो आपका नेचर बताता है, आपकी पर्सनालिटी बताती है। चलिए, आज हम आपके लिए खुशखबरी लेके आए हैं कि जो आपके चेयरमैन.सी.बी.शर्मा हैं, उन्होंने NCTE से दो सवाल पूछे हैं।
वो दो सवाल कौन से हैं, तो चलिए देखते हैं। उन्होंने पहला सवाल तो NCTE से ये पूछा है कि जो DLED है वो असंवैधानिक कैसे हुआ, NCTE उनको बता दे। सबसे पहला सवाल है सी बी शर्मा जी का, क्योंकि वो ले रहे हैं DLED का फेवर, लेना भी जरूरी है। 12-13 लाख टीचर्स हैं, इन्होंने यहाँ से DLED किया है, NIOS ने खुद DLED कराया है, NIOS के अध्यक्ष हैं आपके सी बी शर्मा जी, तो बिल्कुल उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है। दूसरा उन्होंने क्वेश्चन जो पूछा है वो आप वीडियो में देखिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये सभी हैं जो आपके फेवर में जा रहे हैं, तो आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट्स करिए, सोच समझ के वीडियो देख के करिए। कोई क्वेरी हो तो आप कमेंट्स कर सकते हैं, ठीक है। चलिए फिर देखते हैं वीडियो, क्या उन्होंने क्वेश्चन पूछा।
तो NCTE का फैसला पूरी तरह असंवैधानिक है। यदि NCTE का फैसला पूरी तरह से असंवैधानिक है तो क्यों असंवैधानिक है, क्वेश्चन ये भी उठता है। तो यहाँ पे समझते हैं कि NIOS के जो चेयरमैन आपके सी बी शर्मा हैं, उन्होंने NCTE के फैसले पर ज़बरदस्त नाराज़गी जताई है और उन्होंने कहा है कि मुझसे बिना पूछे कैसे NCTE ने एक तरफा फैसला सुना दिया है। NIOS के जो अध्यक्ष और चेयरमैन हैं उनसे बिना पूछे कैसे NCTE कह सकता है कि जो ये DLED है वो अमान्य है, अवैध है। ठीक है, जब नॉर्दर्न, उन्होंने ये भी कहा कि जब नॉर्दर्न रीजनल कमेटी ने NIOS DElEd को पूरी तरह मान्यता दी है तो ऐसे में NCTE को इस मामले में एक तरफा फैसला लेने का अधिकार नहीं है। और उन्होंने दावा किया है कि NCTE का यह फैसला पूरी तरह से असंवैधानिक है। उनका कहना है कि नॉर्दर्न रीजनल कमेटी जो है उसने जब DLED को मान्यता दे दी है और इस तरह से उसके मान्यता देने के बाद NCTE अकेले, एक तरफा का मतलब है कि सिर्फ NCTE ने अकेले ये फैसला लेके कह दिया है कि ये अवैध है, अमान्य है, तो ये जो है असंवैधानिक है। इसमें नॉर्दर्न रीजनल का भी इसमें रोल होना चाहिए। नॉर्दर्न रीजनल कमेटी क्या कहती है
पे देखते हैं कि उन्होंने दूसरी बात क्या कही है। NCTE से उन्होंने दूसरी बात भी कही है। पहली बात असंवैधानिकता की की है और दूसरी बात उन्होंने जांच कराने की कही है। ये सी बी शर्मा है जो अपने छात्रों का DLED का कर रहे हैं फेवर। तो चलिए देखते हैं।
NIOS DElEd शिक्षकों की जांच करा लें। यहाँ पे एक चीज़ और बात सामने आ रही है कि जो NIOS के अध्यक्ष सी बी शर्मा हैं, उन्होंने फ़ोन पर सरकार के फैसले पर नाराज़गी जाहिर की है और उन्होंने ये भी कहा है कि DLED के छात्रों पर अगर किसी को कोई शक है तो उनको किसी अन्य संस्थान से DLED करने वाले छात्र के साथ परीक्षा में बिठाकर जांच करा लें। यदि ऐसा है कि उन्होंने NIOS से DLED किया है और आप उसको अमान्य घोषित कर रहे हैं, यानी आप उस शिक्षक को अमान्य घोषित कर रहे हैं जिनको NIOS ने ट्रेंड किया, तो उनकी ट्रेनिंग पे यदि आपको कोई शक हो रहा है तो जो अदर इंस्टीट्यूट हैं, अदर संस्थान है, तो उनके शिक्षक के साथ आप एक बार उनकी परीक्षा ले सकते हैं, बिठाकर जो है आप एक जांच करा सकते हैं कि क्या ये शिक्षक बनने के योग्य है या नहीं है।
तो फ्रेंड्स, इन्होंने दो क्वेश्चन पूछे असंवैधानिकता को लेकर के कि असंवैधानिक कैसे हुआ। 18 मंथ का आपका कोर्स था, 6 मंथ का इंटर्नशिप था, 24 मंथ हो रहे हैं। दूसरी बात, एनसीटी ने जब खुद मान्यता दी है तो वो असंवैधानिक कैसे हो सकता है और अकेले एक तरफा एनसीटी कैसे फैसला ले सकता है बिना NIOS से पूछे हुए। दूसरा उनका सवाल था कि यदि एनसीटी को किसी टीचर पर डाउट है, यहाँ के स्टूडेंट पे जो इन्होंने DLED किया उन पे डाउट है, तो वो दूसरे छात्रों के साथ एग्जाम ले सकते हैं, जाँच करवा सकते हैं, कंपेयर करवा सकते हैं। अब बहुत अच्छा ये ऑप्शन है, बेस्ट ऑप्शन उन्होंने दिया है, क्योंकि उनको अपने स्टूडेंट पे, अपने टीचर पे गर्व है और होना भी चाहिए, पूरा यकीन है, ट्रस्ट है। तो आपको भी अपने चेयरमैन पर, NIOS के जो अध्यक्ष हैं उन पे आपको भी ट्रस्ट होना चाहिए, तो अपना यकीन बनाए रखिए। और बहुत अच्छा सजेशन उन्होंने दिया है आप लोगों के लिए। जो वीडियो कैसा लगा जरूर बताइएगा, वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। नेक्स्ट वीडियो के साथ हम आपसे फिर मिलते हैं, तब तक के लिए टेक केयर, बाय।